चिरियाघर में अवैद रूप से पारकिंग ठेकेडार ने नए अवैद पारकिंग गेट खोले जाने की वज़े से लगता है पुराने मतुरा रोड पर जाम जाम की वज़े से जनता को उठाना परता काफी परेशानी रोड के साथी खोल दिया अवैद गेट ट्राफिक पुलिस को शिकायत के बाद भी नहीं हो रही है कार्यवाही पुरानी मतुरा रोड स्थित चिरियाघर में पारकिंग ठेकेडार द्वारा अवैद रूप से चिरियाघर का पारकिंग का गेट खोले जाने की वज़े से लोगों की परेशानी लगातार बढ़ती ही जा रही है रोड के साथ की पारकिंग का अवैद गेट खोले जाने से वहां हर रोज जाम रहता है जाम की वज़े से लोगों को काफी परेशानी होती है कई बार शिकायत के बावजूद भी उस अवैध गेट को बंद नहीं किया गया, कहीं ना कहीं इसमें प्रशासन और पुलिस की मिली भगत भी नजर आती है पहले यह गेट अंदर की तरफ था जहां पारकिंड होती थी लेकिन पारकिंड के ठेकेदार ने मोटी कमाई के चलते में रोड के साथ ही अवैध गेट खोल दिया जिसकी वजह से यातायात में लगातार असुविधा हो रही है और जाम लगा रहता है स्थानिय लोगो वैए साई के अधारा भी ट्राफिक पुलिस को शिकायत भी गई लेकिन कोई कार्यवाही नहीं पूर देपनिस रहा है यह जो है यहां पर जाम जो है लगवा कि यह तीन चार महिने से चल ला है जाम इसके लिए जो है हमने डिपार्टमेंट पुलिस अधिकारी को ट्रापिक डिसी पी को ट्री रिख को सब को जो है हमने जो है लेटर दिया गया है डिपार्टमेंट के तरफ से अधिया है यह सामने आपको दिख रहा है है यहां से इंटिर है वहां से जो गेट खुली है वह से जो बिल्कुल अनूत्राइज है उसके वजय से जब होता है को बस पर पर जो है सामने सामने जैभाडी दिख रहा है आदमी आगे की ओर देखे यहां पर इधर से गाड़ी तो जम नहीं था ट्रैफिक का अब जो है वो किट खुड़ें कुछ नहीं है यह थाने में भी दिया है अच्छों को भी जानकारी में दिया हूं और ट्रैफिक में ट्रैफिक को भी जानकारी है को भी जानकारी सब को बजाबते लिटर दिया गया कोई कदम नहीं आज तो पुटा है यह आप लोगों ने कुछ अपनी तरफ से प्रियास किया है या फिर शिकायत देकर कही नहीं अधिकारीयों को जो है हम लोग सिकायत किया हूं लिखिज में किया हूं जिसका हमारे पास ज जम पब्लिक जो है परिशान होता है सनीवार और संदेख